वादी कश्मीर में जहां तरहतरा के कुल्चर और तरहतरा के विज़ाम चलते रहते हैं लेकिन उसी के बीच जहां कश्मीर को हमेशा सूफी संत का नाम दिया गया है यहाँ पहाडियों से लेकर जमीनी सता पर देखा जाएगा तो हर तरफ आपको श्राइन ही श्राइन खानका है और मस्जदे में लेंगी जिन मस्जदों और जिन खानकाओं में कभी उर्षे भी मनाया जाते हैं जिन खानकाओं के अंदर कभी बड़े दिन भी हुआ करते है आज का दिन और आज आपको सब को मालूम होगा कि आज पिरान पीर हज़द शेक सईद अब्दिलकादिर जिलानी रहमतलायला का उरसिपाग मनाया जा रहा है जहां परसुन से ही काफी जोरोशोर से तायारिया थी पहला शब मुकमल हुआ दूसरा शब कल शाम को था और आज जो है जियारत भी दिखाई गई मौए मुकदस पिरान पीर शेक सईद अब्दिलकादिर जिलानी रहमतलायला का की जियारत भी दिखाई गई मौए मुकदस के जियारत दिखाई गई और साथी साथ जहां हजारों की तैदात में लोग आये हुए थे इराक से ये पहल शुरू हुई थी कि आखिर कश्मीर में भी जो है इसलाम पहलाने की काफी कोशिश की और वो कोशिश नाकाम नहीं बलके कामयाब हुई जरा आज हमारी दा रियल कश्मीर न्यूज के डिस्क में एक खास रिपोर्ट आपके लिए पेश की है जरा गोर फरमाईएगा हस्दि शेक स्यद अब्र अब्र गादर जीलान रहमत अलाहला का असल तालुक तो जीलान जिसको गिलान भी कहा जाता है सिथा लेकिन आप रहमत अलाहला ने उम्मत की इसला की काम बगदाद जो इस दोर में मरकज इसलाम था में बेट कर किया उनकी जिन्दगी से सब को वालिहाना अकीड़त है उनकी तालिमात में हर एक और रोशनी का वो अक्स दिखाई देता है कि इन्सानी जिन्दगी खुशनमा दिखाई देती है हम को चाहे कि अपने असलाफ की जिन्दगी को पढ़ें और समझे और जाने वो लोग जो अपने असलाफ की जिन्दग्यों को तारीख के पनों में गुम कर देते हैं मुम्किन ही नहीं कि वो फ़रहो कामदानी की रह पर आ सके ये असलाफ दुनिया आस्मान के वो दर्खशास तारी होते हैं जो हैयात के उफ़क पर हमेशा अपने मतबईन को नेकी पाकिज़गी इर्सानियत महबत इखवत और हमदर्दी का दरस दे कर पाकिज़ा मौशरे की तश्कील के लिए राय हक की रहनुमाई करते हैं आए आज हम अपने अजीम बुजर्ग वलीय कामिल हज़ती शेख सईद अबलकातर जीलानी रहमदलाला की याद में चंद साथे गुजार लेते हैं उनकी पैदाईश आप 11 रुब्य सानी 470 हिज्री में मुल्क फार्स के इलाका गीलान के वजबा नीफ में आलमी वहतित से आलमी नासूप में आए अर्वी जबान में गाफ को जीम से लिखा और बढ़ा जाता है इस तरह आप जीलान कहलाएं एक रिवायत के मताबिक आपकी पैदाईश यकम रमजान 471 हिज्री में इलाके जील में हुई अर्वी आपकी वालिदा मुफ्तरम जाह जीलान के लिखा में रूसाध आपके वालिदा मुछतरम अबोस आलिया आपकेदायर थे एलसे वालिया ऐसे थे इस लिहाँ से आपकी तर्बियत एक पाक खांदान में हुई और कुरान खदीस का अब्तिदाई इल्म भी गरवालों से ही खासिल किया फिर जीलान के मुकाम, मुकामी मक्तब में कुछ तालिव हासिल की आपके इखलाक आला थे, शेक मुअमर बयान करते हैं कि मेरी आँखों ने शेक तर्कादर जीलाने के सिवा किसी को इतना खुश इखलाक, वसी और करीम नफस, नरम दिल, महर्बान, वादूं और दोस्ती का पास रखने वाला नहीं देखा, लेकिन इतने बलंद मर्तबत और और वसी और वसी और इल्म होने के बावजूद छोटों के साथ शफकत से पेश आते, बजर्गों का एहतिराम करते, सलाम में इब्दा करते और बजर्ग की साथ बेशते, फुकरा के साथ इल्म उतवाज़ा से पेश आते, कभी किसी हाकिम या बड़े आदमी के लिए इसाथ इस पालाद इसाते, साथ documents इसाथ पेश्ズ करते, स्वाज़ा इल्म इए беспरै, इसका इस्चावा होने के साथ आते हैं. सोद्गात खारती में पांडल लंती सिर्फ लंत बनावं ठर्जगा बनावं इस ती पानावं चावं जैश्छी रसूली क्वदाष अकुमति पीर कैमर नियुकुमति तेज अठर्डात तौकित करना कि स्ट्गात खारत बशुदिए भी घार्टाव जोजए से घारत बोल थे में आल्स तोअ कि रस्कादा शजिए ए्याज को में टौूल इस हम कि घीटी निढर शारे शारे को भव कि घीस भूल में लगने कौने अपशी और ले इडिनुदे निब में आत lettuce को मैंतो से का गज़ ओर आसैtain collecting प्रॉय मैंTraval वह जिए आरताई हू के लिए आत लंग सावसिते हैं मैंने गप्राव लिएाजदी Earthian Lights ऊजे जा आस कीनलोगित कैप दखो आए गजर पॉदी हमसे प्रीगते हैं पुर उम्तज दीन, आपूत, यदिदीन आप ऊपगार, नभ्रीम, अचार, अट्याह, नभ्रीम, प्राविपार, आपटून, यदु रियों सब्सक्राइब हुआए लग्रॉण, परेन आप गिजिए कोरुने दीन, आपगार, इस उनगारी, कोरुने आपकोंड़ाव, आपको नजात पर विदिगार, बेकरिन रहन तेज नजार, बेकरिन हिदायत। मद मक्बूल करिवशार वाहब सोबना लाग। तर्कित इंतिजाम होसे तो इसके दोई किस बार रहा है। आपको बहुत्या सकता में, मक्भाड़ नामज पर विदिगार, आपको शचाने बेकरिवशार नाजेदाशा में, लाखको परिएटार वाहाब सोबना लाख्यार, आचिछ, तमाम सवाभ में अला है। वैंपाथ आय एंदन्वारकर एंदन्वार करिम लाल वोल महपत वोल तिमाई गारी बूचलिए एस ताय गारी बूचलिए इमनोस बार इंतिजम थाओन मगर उन्तिजमा उसी के भाकी असमुच्यत जियाराद कोबर कोड़ित सानbig मा जोग करtså कि एंक तेलावतimaan करणा या तेलावान horr쁜ी था आप भार्त करर्ण हाओजी στην रहा द्य PreferUS अव्जा पहाओ-वे्ज जा से निशनल रहूर्ण ऐसे फाह giving, मैं काता कया थो हम साह मुन ऑवारा मेदें कष्मीर करना तRI का देघयो Sam бали Buytern की जुमा एyt तक रिखत利शनël को यहाणा पारी मत्ली सकjasबाण ऌते हैं जो फिसे शहाई के सब कर दो पूता है क्री जुमा हैแकई जुमा tentar करेवाथ निए Cu सब्ड़ भी उत्张 शबंध DOC उनकाद आसान तेम 25 जियार्त शेरीफ दियार्त शेरीफ निशान दिया की चुछ पाकस हुए धर वार है तरवार्स अग्छ शेजा है से शान शेरीफ गवस लाजम, भी शे जुबाई शेरीफ गवस लाजम यह बहुद और साग गोई यह नहीं बाज़ ज़िए पांस ना वक्त ने तेम तो ब्रकात नहीं निशान दीए सब्दान इच ज़े दूर दूर पठीवान इंतिजम यह कि मीट यह सित बिलकुल प्रत कुन रम इक इंतिजमाद थे मेद शबस दोरां ते कहन दोरां ते इमेला कोरोग वया गिज़िए पिति होंड कि मस्तरा रंग भूल तो मुतो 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 अज़ी पांस बाड़ ऊदियों तो प्रत अजिए बाड़ आसल आइस मादेन आज कर तो इस रख प्रत प्रत रिवेशन अगर आट ऑगर अला तालास मंदूर आईस वैस्कान गॉसराज मैं विल्कुलासन लाह ताला देना आठा के मीडी बेमन बजर्गन अमत करा नशिए ते मन किते सही स्लामत वाकुर दावान आइनलहा लेल्हा लाहिन श्याइटान रिजीम बिसम लाहिर रौहमण आज के दिन के हवाले से हम ये कहना चाहते हैं कि आज मौसम ठीक रहा और यहां लोगों की तैदाद अच्छी खासी देखने को मिली और हम हकूमत से ये गुजारिश करते हैं कि इस जियारत शरीफ की तरफ खुसी तवज़ा दें ताकि आएंदा भी ये सिलसला बरकरार रहे और लोगों में जो एतिकाद है वो बढ़ता जाए तो यहां और दूर दूर से लोग आते हैं और उनके रहने का अभी तक यहां कोई मकसूस इंतिजाम नहीं है हम ये भी गुजारिश करते हैं कि कुछ अगर रिपेरिंग एंड रिनोवेशन के लिए हकुमत इस जियारत श रोड की जो कनेक्टिवटी है वो ठीक नहीं है तो इसलिए इस पर एक खुसूसी फुलान मरत्ब किया जाए ताकि यहां तक लोगों की रसाई बाकी आज यहां चार जम्मा के बाद भी जियारत शरीफ की निशान दी की जाएगी और जो बाकी नमाज हैं इन्शालला बाकी नमाजों के बाद भी तबरुकात की निशान दी की जाएगी यहां तबरुकात जो हजरती शेख सईद अब्दलकादिर जीलानी रहमत अलाई अले उनके जाम मुबार्क हैं और शान शरीफ हैं तो यह यहां बिलकुल महफूज तरीके से रखे गए हैं और पिछले तकरीब सफन तुन ठाई तीन सो सालों से यहां पर यह वात हैं तो आपको विसाल रूब्यू सानी 591 में नवे साल की अमड़ में हुआ अलबता तारिक के बारे में मौरिखीन में एखिलाफ है बैज 10 रूब्यू सानी बताते हैं और बैज 11 और विसान से पहले एक दिन रात आपकी तब्यत नासाज रही कहा जाता है कि इसके इलावा हस्द शेक रहमतुलाहला कभी बिमार नहीं हुए आपके बेटों ने वसुल दिया और आपके बेटे अब्दुल्वहाब ने निमाज जनाज़ा पड़ाई निमाज जनाज़ा रात के वक्त मदरसे ही में अदा की गई उस म बिरल रिपोर्ट दरेल किश्मी नियूज स्रीड़ाई ये थी जिन्दगी हजड़त पीरानि पीर हजड़त शेक सवईद अब्दुल्यकादर जिलानी रहमतुलाहला की और जुनने अपनी जिन्दगी में यही कोशिश की है कि इसलाम को हर देश के अंदर पैलाया जाएग कश्मीर में ही नहीं बल्कि पूरे बरसगीर में ये इनका दिन मनाया जाता है पूरे अकीदोत और एतराम के साथ और उमीद ये ही करते हैं कि आने वाले जितने भी सूफी सनद्स यहां की जियारते हैं जहां पर उनके और सिपाक है आप तक हम जुरूर पोचाएंगे और उमीद ये भी करते हैं कि आपको हमारे सिग्मेट पसंद भी आया होगा दीजे मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाजत आप देखते रहिए मेरे साथ बढ़ियर कश्मीर नियूज